दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में प्रस्तुत है आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय तीन, संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक, यानी सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक। संश्लेषित रेशे क्या होते हैं, इनके प्रकार कौन-कौन से हैं और प्लास्टिक क्या होता है और इसके कौन-कौन से प्रकार हैं तथा इनका उपयोग क्या है, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों पोशाक या कपड़े जिन्हें हम पहनते हैं वो फैब्रिक से बने होते हैं। आप जानते हैं कि जो कपड़े हम पहनते हैं वो फैब्रिक से बने होते हैं और कपड़े प्राकृतिक अथवा कृत्रिम स्रोतों से प्राप्त रेशों या फाइबर से बनाए जाते हैं। दोस्तों कुछ प्राकृतिक रेशे ऐसे होते हैं जैसे कपास, सनई, जूट, इनसे प्राकृतिक रेशे मिलते हैं और रेशों का उपयोग विविध प्रकार की अनेक घरेलू वस्तुओं के निर्माण में भी किया जाता है। दोस्तों रेशों से निर्मित कुछ सामान्य वस्तुओं की सूची आप बनाइए जिन्हें प्राकृतिक और कृत्रिम रेशों से विभाजित करने का प्रयास कीजिए। देखिए आप पाएंगे कि कुछ वस्तुएं वो कृत्रिम रेशे कहलाती हैं और कुछ वस्तुएं प्राकृतिक रेशों की श्रेणी में आती हैं। दोस्तों प्राकृतिक रेशे क्या होते हैं? प्राकृतिक रेशे वे हैं जैसे कपास, ऊन, रेशम आदि। ये पौधों अथवा जंतुओं से प्राप्त होते हैं, इन्हें प्राकृतिक रेशे कहा जाता है। दूसरी ओर कुछ रेशे या फाइबर जो होते हैं वो संश्लेषित रेशे होते हैं। ये मनुष्यों द्वारा निर्मित किए जाते हैं, यानी ये रसायनों से निर्मित किए जाते हैं। ये संश्लेषित अथवा मानव निर्मित रेशे कहलाते हैं। दोस्तों संश्लेषित रेशे क्या होते हैं? धागे से जुड़े मनकों के हार में पाई जाने वाले एक रूप या बनावट को स्मरण करने का प्रयास कीजिए। देखिए यहाँ पर इसके अलावा एक समान कागज़ के कुछ क्लिपों को जोड़कर एक लंबी श्रृंखला बनाने का प्रयास कीजिए। क्या दोनों में कुछ समानता है दोस्तों? दोस्तों एक संश्लेषित रेशा भी छोटी-छोटी इकाइयों को जोड़कर बनाई गई एक श्रृंखला होती है। संश्लेषित रेशा या सिंथेटिक जो फाइबर होता है वो छोटी-छोटी इकाइयों को जोड़कर बनाई गई श्रृंखला होती है और प्रत्येक छोटी इकाई वास्तव में एक रासायनिक पदार्थ होता है और इस प्रकार की अनेक छोटी-छोटी इकाइयाँ मिलकर एक बड़ी एकल इकाई बनाती हैं जो कि बहुलक या अंग्रेजी में इसे पॉलीमर कहा जाता है। पॉलीमर शब्द दोस्तों ग्रीक भाषा के दो शब्दों पाली और मर से बना है। पाली का अर्थ होता है अनेक और मर का अर्थ होता है भाग। तो पॉलीमर या बहुलक बहुत सी इकाइयों को दोहराने से बनता है। दोस्तों बहुलक जो होते हैं वो प्रकृति में भी पाए जाते हैं और ये कृत्रिम रूप से इनका निर्माण भी किया जाता है। जो प्रकृति में पाए जाने वाले हैं उनमें कपास एक बहुलक है जो सेलुलोज कहलाता है और सेलुलोज बड़ी संख्या में ग्लूकोज इकाइयों के द्वारा निर्मित होता है। दोस्तों संश्लेषित रेशों के प्रकार कौन-कौन से हैं, आइए उनके बारे में जानते हैं।
दोस्तों, पहला है रेयान। आप रेशम कीट से प्राप्त जो है, रेशम कीट से प्राप्त रेशों के बारे में जानते हैं। रेशम की खोज जो है चीन में हुई थी और इसे लंबे समय तक कड़ी सुरक्षा में गोपनीय रखा गया था ताकि अन्य लोगों को, दुनिया के अन्य लोगों को इसके बारे में जानकारी न हो। रेशम रेशे से प्राप्त कपड़ा बहुत महंगा होता है, लेकिन इसकी सुंदर बुनावट प्रत्येक व्यक्ति को मोह लेती है। रेशम को कृत्रिम रूप से बनाने के प्रयास किए गए। 19वीं शताब्दी के अंतिम दौर में वैज्ञानिकों को रेशम के समान गुणों वाले रेशे प्राप्त करने में सफलता प्राप्त हुई। इस प्रकार का रेशा काष्ठ लुगदी के रासायनिक उपचार से प्राप्त किया गया और ये रेशा रेयान अथवा कृत्रिम रेशम कहलाया। दोस्तों, रेयान प्राकृतिक स्रोत काष्ठ लुगदी से प्राप्त किया जाता है। यह एक मानव निर्मित रेशा होता है। ये रेशम से सस्ता होता है, लेकिन इसको रेशम रेशों के समान बुना जा सकता है। इसे रंगों की कई किस्मों में रंगा जा सकता है और रेयान की कपास के साथ मिलकर बिस्तर की चादर भी बनाते हैं अथवा ऊन के साथ मिलाकर कालीन या गलीचा बनाते हैं। तो रेयान दोस्तों एक कृत्रिम रेशा है, मानव निर्मित रेशा है। इसे काष्ठ लुगदी के साथ रासायनिक प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है और इसका अनेक कार्यों में उपयोग किया जाता है। देखिए यहाँ पर रेयान निर्मित वस्तुओं का चित्र दिया गया है। दूसरा जो कृत्रिम रेशा है उसके बारे में जानते हैं, नायलॉन। तो दोस्तों नायलॉन एक अन्य मानव निर्मित रेशा है। इसे 1931 में बिना किसी प्राकृतिक कच्चे माल, जो कि न तो पौधे से प्राप्त हुआ था और न ही जंतु से, बिना इनके उपयोग के बनाया गया। इसका निर्माण कोयला, जल और वायु से किया गया और यह प्रथम पूर्ण रूप से संश्लेषित रेशा था। नायलॉन रेशा बहुत ही मजबूत होता है, प्रत्यास्थ होता है और हल्का होता है। ये चमकीला और धुलने में सुगम था, इसलिए ये कपड़ों के निर्माण के लिए बहुत अधिक प्रचलित हुआ। दोस्तों, क्या नायलॉन रेशा वास्तव में इतना प्रबल है कि इसे नायलॉन पैराशूट और चट्टानों पर चढ़ाने हेतु रस्से बना सकते हैं? दोस्तों बिल्कुल, यह नायलॉन से निर्मित कई वस्तुओं को उपयोग में लाते हैं, जैसे जुराब या मोजे, रस्से, तंबू, दांत साफ करने का ब्रश, कारों की सीट के पट्टे, स्लीपिंग बैग, ये पर्दे इत्यादि, ये सब नायलॉन के प्रयोग के द्वारा बनाए जाते हैं। दोस्तों नायलॉन का उपयोग जो है वो पैराशूट और चट्टानों पर चढ़ने के लिए रेशों के निर्माण में भी किया जाता है। एक नायलॉन का तार इस्पात के तार से अधिक प्रबल होता है। तो देखिए यहाँ पर जो ये पैराशूट है ये नायलॉन का निर्मित है और ये जो रस्सा जो पहाड़ पे चढ़ने के लिए प्रयोग में लाया जा रहा है ये भी नायलॉन का बना हुआ है।
यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्रयोग करना है। एक क्लैंप युक्त लोहे का स्टैंड लीजिए, लगभग 60 सेंटीमीटर लंबा एक सूती धागा लीजिए, इसे क्लैंप से बांध दीजिए जिससे यह स्वतंत्र रूप से लटक सके। और मुक्त सिरे पर जो है दोस्तों, मुक्त सिरे पर आप क्या कर सकते हैं, एक हुक लगाकर पल्ला बांध दीजिए जिसमें बाट रखे जा सकें। पलड़े में एक एक करके बाट तब तक रखते चला जाइए जब तक कि धागा टूट न जाए। धागे को तोड़ने के लिए आवश्यक कुल भार को आप लिख लीजिए। ये भार रेशे की सामर्थ्य बताता है। और इसी प्रक्रिया को ऊन, पॉलिस्टर, रेशम और नायलॉन के धागों के साथ दोहराइए तो आपको ऐसा मिलेगा कि रेशों को लटकाने के लिए दीवार पर लगे एक हुक अथवा कील का उपयोग कर सकते हैं और बाटों के स्थान पर आप एक समान आकार की कांच की गोली या गुटिकाओं का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों आपको इसमें ऐसा लगेगा कि जो नायलॉन का रेशा है वो अत्यधिक मजबूत होता है। दोस्तों पॉलिस्टर और एक्रिलिक तीसरे प्रकार हैं जो सिंथेटिक रेशे होते हैं, उनका तीसरा प्रकार है पॉलिएस्टर और एक्रिलिक। दोस्तों पॉलिएस्टर एक अन्य संश्लेषित रेशा है और इस रेशे से बने कपड़े आसानी से इसमें सिलवट नहीं पड़ती है, ये सपाट रहता है और सरलतापूर्वक धुल जाता है, इसलिए यह वस्त्र सामग्री के लिए पर्याप्त उपयोगी पदार्थ होता है। और आपने लोगों को सुंदर पॉलिस्टर की कमीजें और अन्य परिधान पहने अवश्य देखा होगा। टेरिलीन एक लोकप्रिय पॉलिएस्टर है और इसे बहुत महीन रेशों में खींचा जा सकता है। इन्हें फिर किसी भी अन्य तंतु समान बुना जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो पहेली है वो कहती है कि मेरी माँ जल के लिए सदैव पेट बोतलें और चावल तथा चीनी संचयन के लिए पेट जार खरीदती है और मैं ये जानना चाहती हूँ कि आखिर ये पेट क्या है। तो पेट दोस्तों एक सुपरिचित पॉलिएस्टर है और इसका उपयोग बोतल, बर्तन, फिल्म, तार और अन्य उपयोगी पदार्थों के निर्माण के लिए किया जाता है। दोस्तों अगर जो आप चारों ओर अपने ध्यान देंगे, दृष्टि घुमाएंगे तो पॉलिएस्टर से निर्मित कई प्रकार की वस्तुएं आपको मिल सकती हैं। पॉलिएस्टर का जो उत्पत्ति है पॉलिएस्टर शब्द की, उसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों पॉलिएस्टर जो है वो पॉली प्लस एस्टर से बना है और वास्तव में एक रसायन जो एस्टर कहलाता है उसकी इकाइयों की पुनरावर्ती से बनता है। एस्टर वे रसायन होते हैं जो फलों को उनकी गंध प्रदान करते हैं। निर्मित कपड़े पॉलीकाट, पॉलीवुल, टेरिकाट आदि नामों से बेचे जाते हैं और जैसा कि नाम सुझाते हैं ये कपड़े दो प्रकार के रेशों को मिलकर बनाए जाते हैं। पॉलीकाट पॉलीएस्टर और कपास का मिश्रण है, पॉलीवुल पॉलीएस्टर और ऊन का मिश्रण होता है।
दोस्तों, हम सर्दियों में स्वेटर पहनते हैं और शाल अथवा कंबल का प्रयोग करते हैं और ये कपड़े ऊनी होते हैं। इनमें बहुत से वास्तव में प्राकृतिक ऊन से निर्मित नहीं होते हैं, लेकिन ये ऊन के जैसे दिखाई देते हैं। ये एक अन्य प्रकार के संश्लेषित रेशे से तैयार किए जाते हैं, इनको कि एक्रिलिक कहा जाता है। प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त ऊन महंगी होती है, जबकि एक्रिलिक से बनी वस्तुएं अपेक्षाकृत सस्ती होती हैं। ये विविध रंगों में उपलब्ध होती हैं और संश्लेषित रेशे अत्यधिक टिकाऊ और पहुंच के भीतर होते हैं, जिससे ये प्राकृतिक रेशों की अपेक्षा अधिक लोकप्रिय और लोगों की पहुंच में होते हैं। दोस्तों, पूर्व में प्राकृतिक रेशों को जलाने का क्रियाकलाप कर चुके हैं। आप अगर जो संश्लेषित रेशों को जलाने का प्रयास करेंगे दोस्तों, तो ये आप पाएंगे कि इनका व्यवहार प्राकृतिक रेशों से अलग होता है। संश्लेषित रेशे जो होते हैं ये गर्म करने पर पिघल जाते हैं और ये वास्तव में संश्लेषित रेशों का एक हानिकारक गुण है। यदि वस्त्रों में आग लग जाती है तो ये बहुत ज़्यादा आपदाजनक हो सकता है। कपड़ा पिघल सकता है और पहनने वाले व्यक्ति के शरीर से चिपक जाता है और अतः हमें प्रयोगशाला अथवा रसोई घर में काम करते समय संश्लेषित वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सभी संश्लेषित रेशे जो हैं ये पेट्रोलियम मूल के कच्चे माल जो पेट्रो रसायन कहे जाते हैं उनसे विविध प्रक्रियाओं द्वारा तैयार किए जाते हैं। तो सभी संश्लेषित रेशों में पेट्रो रसायन जैसे पदार्थों का उपयोग किया जाता है। संश्लेषित रेशों और उनके प्रकार के बारे में जानकारी के बाद आइए जानते हैं संश्लेषित रेशों के गुणधर्म क्या होते हैं। दोस्तों, संश्लेषित रेशे अद्वितीय गुणधर्म वाले होते हैं जो इन्हें परिधान सामग्री के लिए लोकप्रिय बनाते हैं। संश्लेषित रेशे जल्दी सूखते हैं, अधिक चलाऊ होते हैं, कम महंगे होते हैं, आसानी से उपलब्ध होते हैं और रख रखाव में सुविधाजनक होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संश्लेषित रेशे दोस्तों ये प्राकृतिक रेशों की अपेक्षा कम जल सोखते हैं और वे सूखने में कम समय लगते हैं। और आप अपने माता-पिता से या किसी बड़े बुजुर्ग से इन कपड़ों और प्राकृतिक रेशों की तुलना में चिरस्थायित्व, टिकाऊपन, मूल्य और रख रखाव के विषय में जानकारी प्राप्त करिए। तो दोस्तों, जो टिकाऊपन होता है वो संश्लेषित रेशों में अधिक होता है और इनका मूल्य भी प्राकृतिक रेशों की तुलना में कम होता है तथा रख रखाव इनका आसान होता है। संश्लेषित रेशों के बाद आइए जानते हैं प्लास्टिक के बारे में। दोस्तों, हम लोग हमेशा या कोई भी काम, जैसे हम इस समय रिकॉर्डिंग के लिए जो माइक का प्रयोग कर रहे हैं या फिर मोबाइल फ़ोन का प्रयोग करते हैं, वो सब अधिकतर प्लास्टिक की बनी वस्तुएं होती हैं।
संश्लेषित रेशे की तरह प्लास्टिक भी एक बहुलक होता है और सभी प्लास्टिकों की व्यवस्था एक प्रकार की नहीं होती है। कुछ में यह एक रेखी होती है और अन्य में तिर्यकबद्ध या क्रॉसबद्ध होती है। यहाँ पर देखिए रेखीय और क्रॉसबद्ध व्यवस्थाएं प्लास्टिकों की दिखाई गई हैं। दोस्तों प्लास्टिक की वस्तुएं सभी संभव आकारों और साइजों में उपलब्ध हैं, आप देख सकते हैं। दोस्तों आपको आश्चर्य होना चाहिए कि ये कैसे संभव है। प्लास्टिक आसानी से सांचे में ढाला जा सकता है, इसे कोई भी आकार दिया जा सकता है, इसका पुनः चक्रण किया जा सकता है, इसे पुनः दूसरी वस्तु में बदला जा सकता है, इसको रंगा और पिघलाया जा सकता है, इसे बेलकर चद्दरों में ढाला जा सकता है, इसकी तारें बनाई जा सकती हैं। इसलिए प्लास्टिक के बहुत सारे उपयोग होते हैं। यहाँ पर आप देखिए कुर्सी, बाल्टी, मग और जो है खिलौना, ये प्लास्टिक की निर्मित की बहुत सी वस्तुएं होती हैं। पॉलीथीन क्या है दोस्तों? तो पॉलीथीन जो है पॉली प्लस एथीन, ये प्लास्टिक का एक उदाहरण है जो सामान्य उपयोग में पाई जाने वाली पॉलीथीन थैलियों के बनाने के काम आता है। दोस्तों वर्तमान में जो पॉलीथीन की थैलियां हैं उन्हें प्रतिबंधित कर दिया गया है और काफ़ी मात्रा में आप कॉटन की थैलियों को मार्केट में देख सकते हैं। दोस्तों सभी प्लास्टिक की वस्तुएं सरलता से आसानी से नहीं मोड़ी जा सकती हैं। कुछ वस्तुएं आसानी से मोड़ी जा सकती हैं जबकि कुछ मोड़ने पर बल लगाने पर टूट जाती हैं। जब हम एक प्लास्टिक की बोतल में गर्म जल डालते हैं तो ये विकृत हो जाती है और ऐसा प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाता है और मुड़ जाता है उसे थर्मोप्लास्टिक कहा जाता है। तो दोस्तों थर्मोप्लास्टिक प्लास्टिक का एक प्रकार होता है। जो प्लास्टिक गर्म करने पर आसानी से मुड़ जाता है उसे थर्मोप्लास्टिक कहा जाता है। इसके अंतर्गत पॉलीथीन और पीवीसी थर्मोप्लास्टिक के उदाहरण आते हैं। इनका उपयोग खिलौने, कंघी और विभिन्न प्रकार के पात्रों के बड़े पैमाने का निर्माण किया जाता है जिसमें कि थर्मोप्लास्टिक का उपयोग किया जाता है। दूसरी ओर दोस्तों कुछ प्लास्टिक ऐसे होते हैं जिन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाता है तो इन्हें उष्मा देकर नर्म नहीं किया जा सकता है और ये प्लास्टिक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहे जाते हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के उदाहरण जो हैं दोस्तों वो बैकेलाइट और मेलामाइनिन हैं। बैकेलाइट उष्मा और विद्युत का कुचालक होता है। यह बिजली के स्विच, विभिन्न बर्तनों के हत्थे आदि बनाने में काम आता है। मेलामाइन भी दोस्तों एक बहुउपयोगी पदार्थ है। यह आग का प्रतिरोधक है और अन्य प्लास्टिक की अपेक्षा उष्मा को सहने की अधिक क्षमता रहता है। यह फर्श की टाइलें, रसोई के बर्तन और कपड़े बनाने के उपयोग में लाया जाता है जो आग का प्रतिरोध करते हैं। यहाँ पर देखिए थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के कुछ उपयोग दिए गए हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उपयोग अन्य प्रकार के विद्युत उपकरण, देखिए विद्युत स्विच आदि बनाने में इसका किया गया है। और थर्मोप्लास्टिक जो जो है कई बार इसका उपयोग किया जा सकता है लचीली और तन्य वस्तुओं को बनाने में थर्मोप्लास्टिक का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, विकल्प पदार्थ प्लास्टिक। आज हम कोई खाद्य सामग्री, जल, दूध, अचार, सूखे मेवे आदि के संचयन या उनको रखने के लिए प्लास्टिक के पात्र सबसे सुविधाजनक लगते हैं। इसका कारण उनका हल्का भार, कम कीमत, अच्छा सामर्थ्य और उपयोग में आसानी होता है। धातुओं की अपेक्षा ये हल्के होते हैं और इसी कारण प्लास्टिक का उपयोग जो है कार, वायुयान, अंतरिक्ष यान में भी होता है। प्लास्टिक के उपयोग की सूची असीमित है और वर्तमान में अगर जो ये कहा जाए कि ये युग प्लास्टिक का युग है तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। चप्पल, फर्नीचर, सजावट की वस्तुएं आप गिनना शुरू करें तो जो भी वस्तुएं आप देखेंगे उसमें कहीं न कहीं प्लास्टिक का प्रयोग किया गया है। आइए जानते हैं प्लास्टिक के प्रमुख गुण धर्म क्या होते हैं। तो पहला गुण है कि प्लास्टिक अनअभिक्रियाशील होता है। दोस्तों, लोहे जैसी धातुओं को जब नमी और वायु में खुला छोड़ दिया जाता है तो उसमें जंग लग जाती है, लेकिन प्लास्टिक जल और वायु से अभिक्रिया नहीं करते हैं और उनका संक्षारण आसानी से नहीं होता है, इसलिए इनका उपयोग बहुत सारे रसायनों को रखने के लिए किया जाता है। दूसरा जो है गुण है कि प्लास्टिक हल्का, प्रबल और चिरस्थायी होता है। तो दोस्तों, अनेक प्रकार की बाल्टियों के बारे में आप बात करिए। दोस्तों, किस पदार्थ की बनी बाल्टियां और मग आज आप उपयोग में ले रहे हैं? तो प्लास्टिक पात्रों को उपयोग में लाने के क्या लाभ हैं? क्योंकि प्लास्टिक बहुत हल्का होता है, मजबूत होता है, लंबे समय तक चलता है और कई प्रकार के आकार और साइजों में ढाला जा सकता है, इसलिए यह विभिन्न उद्देश्यों के लिए उपयोग में लाया जाता है। प्लास्टिक सामान्यतः धातुओं की अपेक्षा सस्ते होते हैं। ये उद्योगों और घरेलू कार्यों में व्यापक रूप से उपयोग में लाए जाते हैं और विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक जो होते हैं दोस्तों, ये दैनिक जीवन में प्रयोग में लाए जाते हैं। तीसरा जो गुण है प्लास्टिक का कि ये कुचालक होता है और प्लास्टिक जो है दोस्तों ऊष्मा और विद्युत के कुचालक हैं, इसलिए बिजली के तार प्लास्टिक से ढके रहते हैं और खाना बनाने वाले पात्रों के हत्थे इसके बने होते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि प्लास्टिक का स्वास्थ्य देखभाल उद्योग में व्यापक उपयोग होता है। इनके उपयोगों के कुछ उदाहरण जैसे दवा की गोली या टिक्कियों को पैक करने के लिए, घाव को सीने के धागे, सिरिंज, चिकित्सकों के दस्ताने और विविध प्रकार के चिकित्सकीय यंत्र प्लास्टिक से बने होते हैं। माइक्रोवेव ओवन में भोजन पकाने के लिए विशिष्ट प्लास्टिक पात्र का उपयोग किया जाता है और माइक्रोवेव ओवन में उष्मा खाद्य पदार्थ को पका देती है, लेकिन जो प्लास्टिक का पात्र होता है उसको प्रभावित नहीं करती है। इसके अलावा दोस्तों, टेफ्लॉन एक विशिष्ट प्लास्टिक है जिस पर तेल और जल नहीं चिपकता है और यह भोजन पकाने के पात्रों पर न चिपकने वाली परत लगाने के काम में भी आता है।
दोस्तों, अग्निशह प्लास्टिक भी होता है। ये संश्लेषित रेशे आसानी से आग पकड़ लेते हैं, लेकिन आग बुझाने वाले कर्मचारियों के परिधानों पर मेलामाइन प्लास्टिक की परत चढ़ी होती है, जो कि उसे अग्निशह और अग्निरोधी बनाती है। अब आइए जानते हैं प्लास्टिक और पर्यावरण। दोस्तों, बाजार हम जब जाते हैं तो प्लास्टिक अथवा पॉलीथीन थैली में लपेटी वस्तुएं मिलती हैं। यह एक कारण है हमारे घरों में प्लास्टिक का कचरा इकट्ठा होता रह रहा है और यह प्लास्टिक जो है कूड़ेदान में चला जाता है। प्लास्टिक का निस्तारण वर्तमान विश्व की एक महत्वपूर्ण समस्या है, क्योंकि प्लास्टिक जैसे पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु की क्रिया द्वारा अपघटित नहीं होते हैं। प्लास्टिक जैव निम्नीकरणीय नहीं कहलाए जाते हैं और ऐसे पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विघटित नहीं होता है उसे जैव अनिम्नीकरण कहा जाता है। यहाँ पर देखिए, अगर जो कुछ अपशिष्ट या कुछ पदार्थों को लिया जाए तो इनको अपक्षयित या अपह्रासित होने में लगने वाला समय, सब्जी और फलों के छिलके बचा हुआ भोजन एक से दो सप्ताह में अपक्षयित हो जाता है। ये जैव निम्नीकरणीय है। कागज़ भी दस से तीस दिन में ये जैव निम्नीकरण पदार्थ है। सूती कपड़ा दो से पाँच महीने में ये भी एक जैव निम्नीकरण पदार्थ है। लकड़ी दस से पंद्रह वर्ष में सड़ती है, जो कि जैव निम्नीकरण पदार्थ है। ऊनी वस्त्र भी लगभग एक वर्ष में खराब हो जाते हैं, लेकिन टिन, एल्यूमिनियम और अन्य धातुओं के डिब्बे ये एक सौ से पाँच सौ वर्ष लगते हैं, जो कि जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है। इसके अलावा जो प्लास्टिक की थैलियां हैं इनको गलने में या अपह्रासित होने में, अपक्षयित होने में हजारों वर्ष लग सकते हैं। ये जैव अनिम्नीकरण पदार्थ होते हैं। प्लास्टिक अपघटित होने में कई हजार वर्ष ले लेता है, इसलिए ये पर्यावरण हितैषी नहीं है। प्लास्टिक का पर्यावरण प्रदूषण में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है और पर्यावरण प्रदूषण का महत्वपूर्ण कारण है। इसके अतिरिक्त इस संश्लेषित पदार्थ को जब जलाया जाता है तो पूर्णतया जलने में बहुत समय लेता है और अत्यधिक मात्रा में दोस्तों अनेक प्रकार की विषैली गैसें और विषैला धुआं उत्सर्जित करके पर्यावरण को प्रदूषित करता है। और आइए अब जानते हैं कि इस समस्या का समाधान कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों, प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए प्लास्टिक के उपयोग से बचना चाहिए। कपास या जूट के बने थैलों का उपयोग करना चाहिए। जैव निम्नकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय अपशिष्ट को अलग इकट्ठा करके इनका विशिष्ट तरीके से निस्तारण किया जाना चाहिए और इसे अपने घरों पर कम से कम उपयोग और व्यवहार में लाना चाहिए। और दोस्तों, प्लास्टिक के उपयोग को कम करने के लिए जो है लोगों को प्रोत्साहित भी किया जाना चाहिए। प्लास्टिक अपशिष्ट को पुनः चक्रित करना बेहतर होगा। अधिकांश जो थर्मोप्लास्टिक होते हैं इनको पुनः रिसाइकिल करके दूसरे वस्तुओं के उत्पादन में लाया जा सकता है और पुनः चक्रण के समय कुछ रंग प्रदान करने वाले अभिकर्मक मिला दिए जाते हैं। इससे पुनः चक्रित सामग्री का उपयोग विशेष रूप से खाद्य पदार्थों के संचयन के लिए सीमित हो जाता है।
एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में दोस्तों फोर आर सिद्धांत का उपयोग करिए, जैसे उपयोग कम करिए यानी रिड्यूस, पुनः उपयोग करिए यानी रीयूज, पुनः चक्रित करिए यानी कि रिसाइकिल और पुनः प्राप्त करिए यानी रिकवर। इस प्रकार की आदतें विकसित करिए जो कि पर्यावरण हितैषी हों और इसके द्वारा ही प्लास्टिक का प्रदूषण कम किया जा सकता है। दोस्तों, क्या आपने कोई ऐसा कचरे का ढेर देखा है जहां पशु विशेष रूप से गाय कचरा खा रही हों? खाद्य अपशिष्ट खाने के प्रक्रम में ये पशु पॉलीथीन की थैलियां और खाद्य पदार्थों के रैपर भी खा लेते हैं। इसके परिणामों की आप कल्पना कर सकते हैं दोस्तों। प्लास्टिक पदार्थ इन पशुओं के श्वसन यंत्र में कंठरोध यानी गले पर रोक लगा देता है या फिर आमाशय में एक अस्तर बनाता जाता है और अंततः उनकी मृत्यु हो जाती है। लापरवाही से इधर-उधर फेंकी गई पॉलीथीन की थैलियां नालियों को रोक देती हैं और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम बहुत अधिक लापरवाही दिखाते हैं और चिप्स, बिस्कुट और अन्य खाद्य पदार्थों के रैपर सड़क पर, बगीचे में अथवा पिकनिक के स्थानों पर फेंक देते हैं। दोस्तों, एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में हमें सोचना चाहिए कि ऐसा नहीं करना चाहिए और हमें सार्वजनिक स्थानों को स्वच्छ और प्लास्टिक मुक्त रखने का प्रयास करना चाहिए। दोस्तों, रेशा विवेक क्या है? तो प्लास्टिक की थैलियां जलाशयों अथवा सड़क पर नहीं फेंकना चाहिए। खरीदारी के लिए जाते समय सूती कपड़े का थैला या जूट का थैला लेकर जाना चाहिए और प्लास्टिक पदार्थों का उपयोग कम से कम करना चाहिए तथा प्लास्टिक के स्थान पर स्टील से बने भोजन रखने का डिब्बे का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा जो संश्लेषित रेशे हैं और प्लास्टिक के बारे में। इसमें हमने अत्यंत विस्तार से पढ़ा संश्लेषित रेशे क्या होते हैं, उनके कितने प्रकार हैं, इनका उपयोग क्या होता है और इनकी विशेषताएं क्या होती हैं। इसी प्रकार आपने इस अध्याय में जाना कि प्लास्टिक क्या है, इसका उपयोग क्या है, प्लास्टिक के प्रकार कौन-कौन से हैं और प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के लिए आम जनता को या हमको क्या प्रयास करना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसमें हमने कुछ विशिष्ट तथ्यों को भी पढ़ा है, जैसे प्लास्टिक का निर्माण या संश्लेषित रेशों का निर्माण दोस्तों पेट्रोलियम पदार्थों के लिए जो कच्चे माल या पेट्रो रसायन होते हैं, पेट्रोकेमिकल होते हैं, उनसे निर्मित किए जाते हैं अधिकतर संश्लेषित रेशे। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।